छींक आना, बलगम बनना, बहुत ज़्यादा आंखों से पानी आना, आंखें लाल हो जाना, नाक से पानी आना, दूध से, दही से, बनाना से, एप्पल से या लेमन से, धूल मिट्टी, डस्ट से या आपको धुआं से, सिगरेट से, स्मोकिंग से कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। किस किस चीज़ से एलर्जी है। हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको भी साइनस की वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स हैं, छींक आना, एलर्जी होना, बहुत ज़्यादा बलगम बनना, अगर ये प्रॉब्लम्स भी आपको हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा साइनस को कैसे ठीक किया जा सकता है और साइनस की वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स जैसे एलर्जी होना, छींक आना, दर्द होना, सिर में दर्द होना, आंखों के आसपास के एरिया में दर्द होना, नोज के आसपास के एरिया में दर्द होना और बहुत ज़्यादा बलगम बनना, बहुत ज़्यादा चेस्ट कंजेशन होना या फिर गले के अंदर ये बलगम गिरना, जिसे हम पीएनडी की समस्या भी कई बार कहते हैं। तो साइनस की प्रॉब्लम अलग है, पीएनडी की प्रॉब्लम अलग है, दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर देखना चाहिए। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह की हेल्थ से रिलेटेड अधिक वीडियोज देखना चाहते हैं और अपनी हेल्थ को फिट रखना चाहते हैं, आप घर पर रह करके कई सारी प्रॉब्लम से दूर रहना चाहते हैं, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहेंगी। हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है और आज आप सभी को मैं बताऊंगा किस तरीके से आप साइनस की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले समझिए साइनस की प्रॉब्लम होती क्यों है और साइनस की प्रॉब्लम किन लोगों को सबसे ज़्यादा होती है और साइनस की प्रॉब्लम में आपको कौन सी कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए, कब लेनी चाहिए, कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, आगे इस वीडियो में हम समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें साइनसेस के बारे में, साइनस होते क्या है। साइनस आपके तीन से चार तरह के साइनसेस देखने को मिलते हैं कॉमनली। सबसे पहला साइनस होता है आपके फ्रंटल साइनस, जो आपके दोनों भौहों के ऊपर बीच में पाया जाता है। दूसरा साइनस होता है स्फेनॉइड साइनस, जो आपके इस एरिया में देखने को मिलता है। और तीसरा साइनस होता है इसके अंदर, यानी स्फेनॉइड के अंदर, जिसे हम इथमोइडल साइनस के नाम से जानते हैं। चौथा साइनस होता है मैक्सिलरी साइनस, जो आपके नोज के दोनों तरफ के एरिया में आपको देखने को मिलता है। ये चार तरह के कॉमनली साइनस आपको देखने को मिलते हैं, जिनमें इन्फेक्शन होने से कई सारी प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं। अगर फ्रंटल साइनस में इन्फेक्शन है, फ्रंटल साइनस के अंदर अगर बलगम जमा हुआ है, तो आपको ये सिर के आसपास का एरिया दर्द करेगा, यानी कि यहाँ पर आपको दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा धीरे धीरे इसके आसपास एरिया में। और अगर यहाँ पर आपको इन्फेक्शन है, यानी स्फेनॉइड साइनस में इन्फेक्शन है, तो आपको इस एरिया में और आईज के आसपास भी थोड़ा थोड़ा दर्द होना या थोड़ा थोड़ा दर्द आप महसूस कर सकते हैं। अगर आपको मैक्सिलरी साइनसेस में प्रॉब्लम है, यहाँ पर अगर कोई प्रॉब्लम है, सूजन है, बलगम जमा हुआ है, तो आपको इस एरिया में दर्द हो सकता है और ये एरिया में आपको दर्द महसूस हो सकता है और कई सारे प्रॉब्लम्स आपको महसूस हो सकती हैं।
सो साइनसिस के अंदर जब इन्फेक्शन होता है, दो से तीन तरह का कॉमनली इन्फेक्शन देखने को मिलता है। सबसे पहला कि अगर किसी को एलर्जी है किसी चीज से, सबसे पहला कॉमनली, और दूसरा होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, और कई लोगों को कॉमनली वायरल इन्फेक्शन हो जाता है। जब उनको वायरल इन्फेक्शन शरीर के अंदर होता है तब भी साइनसिस के अंदर कई लोगों में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। साइनस के अंदर जब सूजन हो जाती है तब इस कंडीशन को हम कहते हैं साइनसाइटिस। तो साइनसाइटिस का मतलब होता है साइनसिस के अंदर सूजन होना, और अगर इसके अंदर बलगम भर जाता है, यानी कि बलगम जब यहाँ पर इकट्ठा हो जाता है तो ये सही से काम नहीं कर पाते हैं और यहाँ कंजेशन होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आपको बोलने में दिक्कत होती है, कई सारी आपको प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं, जिसमें कॉमनली एक प्रॉब्लम होती है छींक आना, एलर्जी होना, बलगम बनना, ये एक मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम होती है। और कई लोगों को आपने देखा होगा जिनके आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, ये भी कई प्रॉब्लम्स में आपको साइनसिस की प्रॉब्लम्स में देखने को मिल सकता है। अब अगर बात करें कि साइनस को कैसे ठीक किया जा सकता है, साइनस की प्रॉब्लम से हम कैसे बच सकते हैं, कैसे कौन से कौन से ऐसे सावधानियां हमें बरतनी चाहिए जिसकी मदद से हम साइनस की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं या हम इससे बच सकते हैं। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, अगर आपको किसी पर्टिकुलर चीज़ से एलर्जी है, आप उसका पता लगाएं। आप उसका पता कैसे लगाएंगे? एक तो होता है घरेलू तरीका, जैसे कि अगर आप किसी चीज़ के कांटेक्ट में गए, उसकी वजह से अगर आपको प्रॉब्लम्स हो जाती है तो आप उससे आपको समझ जाना चाहिए कि मुझे इस चीज़ से एलर्जी है। जैसे छींक आना, बलगम बनना, बहुत ज़्यादा आंखों से पानी आना, आंखें लाल हो जाना, नाक से पानी आना, ये सभी चीज़ें अगर स्टार्ट हो जाती हैं, मतलब कि आपके, आप, आपके शरीर को इन चीज़ों से दूर रहना है। तो ये अगर प्रॉब्लम्स है आपको तो ये पता लगाना पड़ेगा। दूसरा होता है टेस्ट। अगर आप टेस्ट कराना चाहें तो आप लैब में जाकर के एलर्जी टेस्ट करा सकते हैं, जिसमें कई सारे टेस्ट होते हैं, जिसमें दूध से, दही से, बनाना से, एप्पल से या लेमन से, बहुत सारी चीज़ें, धूल मिट्टी डस्ट से या आपको धुआं से, सिगरेट से, स्मोकिंग से, कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं जिसमें आपको लैब के द्वारा बताया जाता है कि आपको किस किस चीज़ से एलर्जी है। तो आप दो तरीके से पता लगा सकते हैं मुझे किस चीज़ से प्रॉब्लम है, और जिस चीज़ से आपको प्रॉब्लम है उसे आप अवॉइड करें, अब उससे आप दूर रहें। तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी प्रॉब्लम्स ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी और कोई भी मेडिसिन लेने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। अब अगर हम बात करें कि आपको कौन सी मेडिसिन लेना चाहिए।
तो सबसे फर्स्ट मेडिसिन दोस्तों साइनस गोल्ड। साइनस गोल्ड बहुत अच्छा ड्रॉप है और ये आपको आसानी से किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। साइनस गोल्ड साइनस और साइनसाइटिस की प्रॉब्लम के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन मैं आप सभी को बता रहा हूं। साइनस गोल्ड आप इसे नोट जरूर कीजिएगा। यहां पर आपको पिक्चर भी देखने को मिल जाएगा जिसकी मदद से आप नोट कर सकते हैं और आप इसे कहीं से भी खरीद सकते हैं। ये कोई पेड एंड प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ये कई सारे मरीजों के ऊपर प्रैक्टिकल की गई चीज़ें हैं जो मैं आप सभी को इन वीडियोस में शेयर करता हूं। तो आप इसे ज़रूर उपयोग कीजिएगा। कैसे उपयोग करना है, इसकी 10 बूंद सुबह 10 बूंद शाम को उपयोग करना चाहिए। जिनको लंबे समय से प्रॉब्लम है, जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, उनको 10 बूंद सुबह, दोपहर एंड शाम को ज़रूर उपयोग करना चाहिए। आप देखेंगे बहुत जल्दी आपकी प्रॉब्लम ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आप इसे हल्के गुनगुने पानी के साथ सेवन करते हैं, यानी कि एक चौथाई कप गुनगुना पानी लीजिए, उसमें 10 बूंद डाल दीजिए, इसकी मदद से अगर आप इसे सेवन करते हैं तो आप देखेंगे आपकी साइनस की प्रॉब्लम से धीरे-धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी मेडिसिन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा काली बिच, काली बाइक्रोमियम। काली बाइक्रोमियम एलर्जी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। जिनको नाक में हड्डी बढ़ जाती है उनके लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। लेकिन जिनको बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, जिनको बहुत ज़्यादा साइनस की प्रॉब्लम होती है, उस केस में भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एक चौथाई कप गुनगुना पानी लीजिए, उसमें 10 बूंद डाल दीजिए। तो 10 बूंद सुबह, दोपहर एंड शाम को जरूर उपयोग करना चाहिए। और तीसरी मेडिसिन दोस्तों इचिनेशिया क्यू। इचिनेशिया क्यू 10 बूंद सुबह, दोपहर एंड शाम को जरूर उपयोग करना चाहिए।